हाई नमस्ते सलाम वालेकूम उम्मीद करते हैं तो आज सुरह मरयम को सुनते हैं और फिर हमें पता चलेगा है कि इस सुरह में एक्जेक्टली क्या चीज यह समय की मोथे जाता है उनकी उपर जो मधर मैरी एक वीडियो ती उसमें तीक्या जेक्र में इसायका नहीं है कि मत अजो है कुरान में वहएं बाते जिक्र की गई है बकाईदा रहा बहुत वाःबल में नहीं है यह मुझे नहीं पता था, वेदियो से ही पता चला था कि यह चीज है और भाइबल में उनके बारे में क्यों जिकर नहीं किया गया और हजुन कि McLा जान किया मुझे कुछ आईडिया निया क्यों mm यह हमारी मेरे सुरह क्यों स्वेशा prosecutor, कुमार्ञ से नहीं आमानि र्रहीम चमकने लगा है और एए मेरे परवर्दिगार मैं तुझ से मांगकर कभी महरूम नहीं रहा और मैं अपने बाद अपने भाई बंदों से डरता हूँ और मेरी बीवी बांज है फिर भी मुझे अपने पास से एक वारिस अता फर्मा जो मेरी और आुलाद याकूब की मीरास का मालिक हो और एए मेरे परवर्दिगार उसको खुश अखलाफ बनाईयो परमाया एए जकरिया हम तुम को एक लड़के की बिशारत देती हैं जिसका नाम यहिया होगा इस से पहले हमने इस नाम का कोई शक्स पैदा नहीं किया उन्होंने कहा कि परवर्दिगार मेरे हाँ किस तरह लड़का होगा जब के मेरी बीवी बांज है और मैं बढ़ाते की इस हालत को पहुँच गया कि सूब गया हूँ हुक्म हुआ कि इसी तरह होगा तुम्हारे परवर्दिगार में फर्माया है कि मुझे ये आसान है और मैं पहले तुम को भी तो पैदा कर चुका हूँ और तुम कुछ चीज न थे कहा कि परवर्दिगार मेरे लिए कोई निशानी मुकरर फर्मा फर्माया निशानी ये है कि तुम सही व सालिम होते हुए तीन राप दिन लोगों से बात न कर सकोगे फिर वो अबादत के हुजरे से निकल कर अपनी कौम के पास आए तो उनसे इशारे से कहा कि सुबह शाम तस्बीह करते रहो परमाया एए यहिया हमारी किताब को मजबूती से ठामे रहो और हमने उनको लड़कपन ही में दानाई अता फरमाई थी और अपने पास से शफत और पाकीज़गी दी थी और वो परहिदगार थे और वो अपने माबाप के साथ नेकी करने वाले थे और सरकश और नाफरमान नहीं थे और जिस दिन वो पैदा हुए और जिस दिन वफाद पाएंगे और जिस दिन जिन जिन्दा करके उठाए जाएंगे उन पर सलाम है और किताब यानी कुरान में मरीम कभी तvit करो जब वो अपने लोगों से अलग होकर मकान के मश्रिकी हिस्ते में चली गई फिर उनों ने उनकी तरफ से परदा कर लिया तो हम ने उनकी तरफ अपना फरिष्टा भेजा सो वो उनके सामने एक खुबसूरत मर्द की सुरत में आया मर्यम बोली कि अगर तुम परहदगार हो तो मैं तुम से बचने के लिए रह्मान की पना ले दी हूँ परिष्टे ने कहा कि मैं तो तुम्हारे परदगार का भेजा हुआ यानि फरिष्टा हूँ और इसलिए आया हूँ कि तुम्हें पाकीजा लड़का बखशू मर्यम ने कहा कि मेरे हाँ लड़का क्यों कर होगा जबके मुझे किसी मर्द ने बतौर शोहर छुआ तक नहीं और मैं बदकार भी नहीं हूँ फरिष्टे ने कहा कि यूँ ही होगा तुम्हारे परवर्दगार ने फर्माया कि ये मुझे आसान है और मैं इसे इसी तरीक पर पैदा करूँगा ताकि इसको हम लोगों के लिए अपनी तरफ से निशानी और जर्या रहमत बनाएं और ये काम मुकरर हो चुका है चुनाचे वो उस बच्चे के साथ हामिला हो गई और उसे लेकर एक दूर जगा चली गई फिर दर्दे जिह उनको खजूर के तने की तरफ ले आया कहने लगी कि काश मैं इससे पहले मर चुकती और भूली बिस्री हो गई होती तब उनके कीले के नीचे की जानब से फरिष्टे ने उनको आवाज दी के घमनाक नहो तुम्हारे परवर्दिगार ने तुम्हारे नीचे एक चश्मा पैदा कर दिया है और खजूर के तने को पकड़ कर अपनी तरफ हिलाओ वो तुम पर ताजा उंदा खजूरे गिराए पिर वो उस बच्चे को अटाकर अपनी ब्रादरिवालों के पास ले आई य। वो कहने लगे कि मरियम ये तो तू ने बुरा काम किया ऐ हारून की बेहन ना तो तेरा बाप ही बुरा आदमी था और ना तेरी माँ ही बदकार थी तो मरियम ने उस बच्चे की तरह बशारा किया वो बोले कि हम इस से के गोत का बच्चा है कैसे बाग करें बच्चे ने कहा कि मैं अल्लह का बंदा हूँ उसने मुझे किताब दी है और नभी बनाया है और मैं जहां हूँ और जिस हाल में हूँ उसने मुझे साहिब बरकत बनाया है और जब तक जिन्दा हूँ मुझे को नमाज और जकात का इर्शात फरमाया है और मुझे अपनी मा के साथ नेक सलूक करने वाला बनाया है और सरकश और बदवक्त नहीं बनाया और जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन मरूंगा और जिस दिन जिन्दा करके उठाया जाऊंगा मुझे पर सलाम है ये मरियम के बेटे ईसा है और ये सच्की बात है जिसमें लोग शक्रते ही अल्ला को शाया नहीं कि किसी को बेटा बनाए वो पाक है जब किसी चीज़ का इरादा करता है तो उसको यही कहता है कि हो जा तो वो हो जाती है और बेशक्ष अल्ला ही मेरा और तुम्हारा परवर्दिगार है तो उसी की अबादत करो यही सीधा रस्ता है फिर एहल किताब के फिरकों ने बाहरम इक्तिलाफ किया सो जो लोग काफिर हुए हैं उनको बड़े दिन यानि कियामत के रोज हाजर होने से खराबी है वो जस दिन हमारे सामने आएंगे कैसे सुनने वाले और कैसे देखने वाले होंगे मगर जालिम आज खुली गुमराही में है और उनको हस्रत औ अफसोस के दिन से डरा दो जब बात फैसल कर दी जाएगी और वो गफलत में पड़े हुए हैं और एमान नहीं लादे हमी जमीन के और जो लोग उस पर बस्ते हैं उनके वारिस होंगे और हमारी ही तरफ उनको लोटना होगा और किताब में अबराहीम का जिक्र करो बेशक वो नहायत सचे थे पेगंबर थे जब उन्होंने अपने बाप से कहा कि अबबा आप ऐसी चीजों को क्यों पूचते हैं जो ना सुनें और ना देखें और ना आपके कुछ कामा सकें अबा मुझे ऐसा इल्म मिला है जो आपको नहीं मिला तो मेरे साथ हो जाएए मैं आपको सीधी राह पर ले चलूँगा अबा शेतान की पूजा न कीजिए बेशक शेतान अल्लह का ना परमान है अबा मुझे डर लगता है कि आपको अल्लह का जाब आ पकड़े तो आप शेतान के साथ ही हो जाएं उसने कहा कि अबाहीम क्या तू मेरे माबूदों के खिलाफ है अगर तू बाद ना आएगा तो मैं तुझे संक्सार कर दूँगा और तू हमेशा के लिए मुझे से दूर हो जा अबाहीम ने सलाम उना आलेकुम कहा और कहा कि मैं आपके लिए अपने परवर्दिगार से बक्षिश मांगूँगा बेशक वो मुझे पर नहायत महर्बान है और मैं आप लोगों से और जिनको आप अल्ला के सिवा पुकारा करते हैं उनसे कनारा करता हूँ और अपने परवर्दिगार ही को पुकारूंगा अमीद है कि मैं अपने परवर्दिगार को पुकार कर महरूम नहीं रहूँगा और जब इबराहीम उन लोगों से और जिनकी वो अल्ला के सिवा परस्टिश करते थे अलग हो गए तो हमने उनको इसाग और इसाग को याकूब बखशे और हर एक को पेगंबर बनाया और हमने उनको अपने रहमत से बहुसी चीजने इनायत की और उनका धिक्र जमील बुलंद किया और किताब में मुसा कभी जिक्र करो बेशक वो हमारे बरगुजीदा थे और रसूल थे नबी थे और हमने उनको तूर की दानी तरफ से पुकारा और बातें करने के लिए नजदीग बुलाया और अपनी महरबानी से उनको उनका भाई हारून पेगंबर बना कर अता किया और किताब में इसमाईल कभी जिक्र करो वो वादे के सच्चे और रसूल थे नभी थे और वो अपने घरवालों को नमाज और जकात का हुक्म करते थे और अपने परवर्दिगार के हाँ पसंदीदा थे और किताब में इद्रीज का भी जिक्र करो वो भी नहायत सच्चे थे नभी थे और हमने उनको उची जगा उठा लिया था ये वो लोग हैं जिन पर अल्लह ने अपने पेगंबरों में से फजल किया यानि उलाद आदम में से और उन लोगों में से जिनको हमने नूँ के साथ कष्टी में सवार किया और अबराहीम और याकूब की आउलाद में से और उन लोगों में से जिनको हमने हिदायत दी और जिने बर्गुजीदा किया जब उनके सामने हमारी आयते पढ़ी जाती थी तो सजदे में गिर पढ़ते और रोते रहते थे क्योंके आयते सजदा तिलावत की गई है लहादा सामीम पर सजदा वाजब है फिर उनके बाद चन्द नाखलफ उनके जानशी हुए जिनुने नमास को जाया कर दिया और खाहिशात नफसानी के पीछे लग गए सो अंकरीब उनको गुमराही की सज़ा मिलेगी हाँ जिसने तौबा की और एमान लाया और अमले नेक किये तो ऐसे लोग बहिश्ट में दाखल होंगे और उनका जर्र नुकसान न किया जाएगा यानि हमेशा की बहिश्टों में जिसका अल्लह ने अपने बंदों से वादा किया है कि जो उनकी आँखों से पोशीदा है बेशक इसका वादा नेकुकारों के सामने आने वाला है वो इसमे सलाम के सिवा कोई बेहुदा कलाम न सुनेंगे और उनको सुबह शाम खाना मिलेगा यही वो जन्नत है जिसका हम अपने बंदों में से ऐसे शक्स को मालिक बनाएंगे जो परहिजगार होगा और फरिश्टों ने पेगंबर को जवाब दिया कि हम तुमारे परवर्दिगार के हुक्म के सिवा उतर नहीं सकते जो कुछ हमारे आगे है और जो पीछे है और जो इसके दर्मियान है सब उसी का है और तुमारा परवर्दिगार भूलने वाला नहीं यानि आस्मान और जमीन का और जो इन दोनों के दर्मियान है सब का परवर्दिगार तो उसी की अबादत करो और उसकी अबादत पर सावित पदम रहो भला तुम कोई उसका हम नाम जानते हो और काफिर इनसान कहता है कि जब मैं मर जाओंगा तो क्या जिन्दा करके निकाला जाओंगा क्या ऐसा इनसान याद नहीं करता कि हमने उसको पहले भी तो पैदा किया था जब कि वो कुछ भी चीज ना था सो तुमारे परवर्दिगार की कसम हम इनको जमा करेंगे और शेयतानों को भी फिर इन सब को जहन्नम के गिर्द हाजिर करेंगे और वो घुटनों पर गिरे हुए होंगे फिर हर गिरों मेंसे हम ऐसे लोगों को खींच निकालेंगे जो रह्मान के मुकाबले में सब सरकशी करते थे फिर हम उन लोगों से खूब वाकित हैं जो उसमें दाखिल होने के ज्यादा लायक हैं और तुम मेंसे कोई शख्स नहीं मगर उसे इस पर गुजरना होगा ये तुम्हारे परवर्दिगार पर नाजिम है मुकर्र है फिर हम परेज़गारों को नजाद देंगे और जालिमों को उसमें घुटनों के बल पड़ा हुआ छोड़ देंगे और जब उन लोगों के सामने हमारी आयते पढ़ी जाती हैं तो जो काफिर हैं वो मुमिनों से कहते हैं कि दोनों फरीक मेंसे मकान किसके अच्छे और मजलिसें किसकी बेहतर हैं और हम ने इन से पहले बहुत सी उमते हलाक कर दी वो लोग इन से ठाट बाट और नमुद नुमाईश में कहीं अच्छे थे कह दो कि जो शक्स गुमराही में पड़ा हुआ है रहमान उसको आहिस्ता आहिस्ता मौलत दिये जाता है यहां तक कि जब इस चीज़ को देख लेंगे जिसका इन से बादा किया जाता है खाँ अजाब और खाँ गयामत तो उस वक जान लेंगे कि मकान किसका बुरा है और लशकर किसका कमजोर है और जो लोग हिदायत याब हैं, अल्लह उनको ज्यादा हिदायत देता है और नेकियां जो बाकी रहने वारी हैं, वो तुम्हारे परवड़िगार के हाँ, सिले के लिहाद से खूब और अंजाम के इतिमार से बेहतर हैं भला तुमने उस शक्स को देखा जिसने हमारी आयतों से कुफर किया और कहने लगा कि अगर मैं अस्तरिनो जिन्दा हुआ भी तो यही माल और उलाद मुझे वहां मिलेगा क्या उसने गैद की खबर पाली है, या अल्लह के यहां से एहद ले लिया है, हर्गिस नहीं यह जो कुछ कहता है, हम उसको लिखते जाते और उसके लिए आहिस्ता आहिस्ता अजाब बढ़ाते जाते ही, और जो चीजें यह बताता है, उनके हम वारिस होंगे, और यह अकेला हमारे सामने आएगा, और उन लोगों ने अल्लह के सिवा और माबूद बना लिये हैं, ता यह जो काफिरों पर छोड़ रखा है, कि वो उनको खूब उकसाते रहती ही, तो तुम उन पर अजात के लिए जल्दी ना करो, कि हम तो उनके लिए दिन शुमार कर रहे हैं, जिस रोज हम परहिजगारों को रहमान के सामने बता और महमान जमा करेंगे, और गुनहगारों क दोजख की तरफ प्यासे हांक ले जाएंगे, तो लोग किसी की सिफारिश का इक्तियार न रखेंगे, मगर जिसने रहमान से इक्रार ले लिया हो, और कहते हैं कि रहमान बेटा रखता है, ऐसा कहने वालो, ये तो तुम बुरी बात जबान पदलाते हो, करीब है कि जूट स आस्मान फट पड़ें और जमीन शक हो जाएं और पहाड पारा पारा होकर गिर पड़ें, कि इनों ने रहमान के लिए बेटा तजवीज किया, और रहमान को शाया नहीं कि किसी को बेटा बनाए, हर शक्त जो आस्मान और जमीन में है, रहमान के रूबरू बतौर बंदा ही आएगा, उसने इन सब को अपने इल्म से घेर रखा और एक एक को शमार कर रखा है, और ये सब प्यामत के दिन उसके सामने अकेले अकेले हाजिए हाजिर होंगे, और जो लोग इमान लाए और अमले ने किये, रहमान उनकी महबत मखलुकात के दिल में पैदा कर देगा, ए सुना दो, और हम ने इन से पहले बहुत से गिरहों को हलाक कर दिया है, भला तुम इन में से किसी को देखते हो, या कहीं इनकी धिनक सुनते हो, तो सुरह मर्य में बेसिकली दो किस्सों का जिकर किया गया है एक तो जकारिया वाला की जो जकारिया था वो काफी बुड़ा था और उसने खुदा से बोला था कि मुझे एक बेटे की बक्ष अदा करो ताकि मेरे एक बेटा हो कि मेरे बाद में कोई मेरे प्रोपिटी का और मेरे आगे वच को बढ़ाने वाला हो तो उन्षोंने भी खुदा से बोला कि मुझे एक बेटा आप दो बट उनकी जो वाइप थी वो मतलब बाउनों ने बोला था भाउनों जोता है अन्हों बूला तो मेरी वायस मैं भाम्झ बढ़ा है और मैं भी बुड़ा हो चुका हूँ तब उस टाइम ने यह मेंस्ज मिला था कि ठीक है आपके बेटा होगा बट उनका यही डाउड था कि मैं इस ऐज तो उनकी अम्र्जी के बिना ऊप्टा करता और कि पेनात को भीम घी इक किना सतर्फ का रिर पर पहु जो होसकता है तो हमसि जी आति सब्सक्राइब meant ुश्यए करें बीन, और चाहWind. को देवाने को किता है, और में अग़रन दृति मेरी थी उन्होंने कंसीव किया क्या सिचुएशन थी उस टाइम पे जो उन्हें करनी पड़ी थी लोगों के ताने और वो सब तो वो चीज सुरह मर्यम में मैंशन की गई है अगें तो खुदा नहीं मदर मर्यम को चूज किया था कि इनके पास से वो शक्स पैदा होना कोई वहां पे डॉक्टर नहीं था कोई दाई बगएरा नहीं थी उनके पास में तो शीव सप्रिंग का लॉट तो उस टाइम पे उन्हें एसा फील हो रहा था कि काश में मर ही जाऊ इससे अच्छा है तब उस टाइम पे पानी का चश्मा भी उनके लिए हाजिर हो गया था और उन्हें ये मैसेज मिला कि उन्हें एक हजूर खा लेने चाहिए और पानी पी लेने चाहिए और वो जो बच्चा था उसने लोगों को बताया था कि मुझे खुदा ने भीजा है पिकरस मदर महरेम को तो मना किया गया था कि वो नहीं कुछ बोले लोगों को अगर वो कहीं पर भी किसी भी चीज़ के बिना कहीं कुछ भी करामात करके दिखा सकते। तो सूरा मर्णा से हमें यह पता चला कि अगर खुदा की मरजी हो तो कभी भी किसी भी टाइम किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। आज की इस वीडियो को हम यहीं पर खतम करते हैं। बाव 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 बाव